उप्चुनाव की नतीजे आपके सामने हैं प्रधान मंत्री जी आज शायद किसी विवा में शामिल हो उनके चेहरे पर आज मुस्कान नहीं होगी अच्छा नहीं लगता लेकिन नहीं होगी अब क्या कर सके ये उप्चुनाव जो 13 सीटों पर हुए बहुत महतुपून हर अब एक महिने में समझ लीजे दूसरी बार आती जनता पाती को देश की जनता मजबूती से कुछ संदेश देना चाहती है लोगसभा चुनाव में संदेश बहुत सपष्ट था हुजूर इस कदर भी नहीं तरा के चलिए अब एक महिना हो गया लोगों ने देखा रवया में कोई फरक नहीं है अभी भी वोई एंट वोई घमंड वोई एहंकार फिर से एक संदेश दिया उत्राखंड में हमारी हम दोनों सीटें जित गए बद्रिनाद की भी और मंगलोर की भी हिमाचल में एक थोपा हुआ चुनाव निर्दली तीन विधायकों से इस्तीफा लिया गया उनसे इस्तीफा करवाया गया हमारी सरकार को अस्थिर करने का प्रयास किया गया और जनता का पैसा एक थोपे हुए चुनाव पर बरबाद करवाया गया आप लोग उसको उपरेशन लोटस कहते हो मैं उसको उपरेशन कीचर कहता हूँ ओपरेशन वोटर्स सबसे बड़ा होता है सबसे मजबूत जवाब देता है हिमाचल में देहरा विधानसवा शेत्र में नालागड में हमें जीत हासिल हुई हमीरपूर हम हा रहे हैं लेकिन ये तीनों सीटें ऐसी हैं जिसमें असेमली इलेक्षन में विधानसवा चुनाव में इंडिपेंडेंट्स जीते थे कॉंग्रेस नहीं जीती थी इस बार कॉंग्रेस ने तीन में से दो जीत ली और अगर आप कुल मिलाकर 13 की 13 सीटों का आखलन करेंगे तो भारती जनता पार्टी को सिर्फ दो मिली अमरवारा पे मैं आता हूँ जो मद्यप्रदेश का विधानसवा शेतर है जहां इतिहास में शायद पहली बार हुआ होगा कि काउंटिंग करते हुए अधिकारी लंच की ब्रेक लेते हैं काउंटिंग रोक के पूरा अमला पूरा प्रशासन जुट जाता है कॉंग्रेस को हराने के लिए जो व्यक्ति पिछला विधानसवा 25,000 से जीता भाजपा में जाकर अब बड़ी मुश्किल से जीत पाया है जनता देख रही है इन तमाम विधानसवा छेतरों के वोटर्स का हम कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से हार्दिक धन्यवाद देते हैं उन्हें कि उन्होंने सबक सिखाया उन लोगों को जो शड्यंत्र कर रहे थे समिधान को कमजोर करने का समिधान को बदलने का और चुरी हुई सरकारों को अस्थिर करने का जो शड्यंत रच रहे थे उनको एक करारा जवाब आज जनता ने दिया है सबसे पहले उनका धन्यवाद